क्योंकि गुणों के आधार पर समाज चलता है और समाज के गुणों के आधार पर देश बड़ा होता है कोई एक विक्ति एक समूह एक विचार एक तत्वद न्यान उसके आधार पर देश बंते बिगड़ते नहीं क्योंकि आखिर समाज में गुणों की कदर है और गुणों क तो रहते हैं लेकिन गुणवान लोग हमेशा साधनवान रहेंगे एसा नहीं है और गुणवान व्यक्तियों को भौतिक साधनों की अवश्यक्ता तो होती है लेकिन वो गुणवान है तो अपने प्रयाश्यों प्राप्त भी कर लेगा परंदु मुख्यबात है प्रोच्छा प्रुच्छान देने का काम समाज के सब प्रमुख लोगों का रहता है राजाओं का भी यह रहता था अब राज्य विवस्था बदल गई तो भी राजाओं के इन सद्गुणों की परंपरा राजगराना चला रहा है यह अभिनंद्य बात है और मैं हमेशा ही इस बात के ल क्योंकि गुणों के आधार पर समाज सलता है और समाज के गुणों के आधार पर देश बड़ा होता है कोई एक विक्ति एक समूह एक विचार एक तत्वज ज्यान उसके आधार पर देश बंते बिगड़ते नहीं वो अलग अलग होते आज दुनिया के जो अच्छे जैश ह उसमें अच्छे नेता उसमें भी है और जिन देशों के हालत भी कहसता है उसमें भी नेता अच्छे मिलेंगे निया इसा निवाँ भी मिलते हैं अनु भी व्यवस्था बन सब्सक्राइब कर चल रहुआ के यहां इसका अर्थ यह है कि यह सारी शायक होती है भुख्धाइबात कि समाज पढ़ा की तनी एक अर्थ स्वार्थ हैय की नहीं गुणों को प्रोच्षान देने से यह सारी बाते बढ़ती हैं कोई राजा या कोई प्रमुख आदमी गुणों का प्रोच्षान दे रहा है उसको अपने लिए वो करने के आवश्यक्ता नहीं है तो भी कर रहा है इससे कहा जाए ना कहा जाए अपने आप वो अपना पन का दाइरा बढ़ते चले जाता है क्योंकि मुझे कोई मदद करता है तो मेरे उपर जब प्रसंग आता है तब मैं भी वही करता हूं मुझे वह स्वर्ण होता है मनुष्यों में कृतग्न लोग बहुत थोड़े होते हैं सामान्य स्वभाव मनुष्य का कृतग्न रहना यह है और इसलिए जब जब ऐसे होता है जब जब यह अनुभव आता है तब तब वह व्यक्ति अपने जीवन में भी कुछ न कुछ प्रमाण में इसी का आचरन करता है तो गुणों का गवरो होने से गुणों को पृत्सान मिलता है एकात्मभाव का पुरस्कार होता है और उसके कारण सारा देश एक वातावरन में प्रगती के रहा पर चलता है राजरत्नगोरों पुरस्कार भोसले कुल का भूशन है लेकिन केवल उनके कुल का भूशन न कि और इसलिए इन कार्यक्रमों का प्रोथान भी प्रत्री वर्षे इसमें अच्छी उपस्थिती में रहे कर हमको करना चाहिए और इससे प्रेरणा लेकर जितना हम कर सकते हैं उतना हमने भी प्रारंबर करना जाहिए कोई गरिब विद्ध्यार्थी है आगे पड़ सकता है चमता उसकी है लेकिन साधन नहीं है उसके साधनों की पूर्णता या आउशता आपूर्ती हम कर सकते हैं कि हमारे अपने घर में घर का काम करने के लिए जो लोग आते हैं हम अपने बाल बनवा थे किसी नहीं के यहां बनवाते हूंगे कपड़े दोते हो जो किसी किसी के रहा है यह समारा जीवन चलाने वाएले लोग है उनका घर कैसा है उनके जीवन में गुण कोंसे है उनको साधन कितने हैं यह अपना एक बड़ा कुटुम्ब यह इसे राजा प्रजा को कुटुम्ब मानकर गुणी जनों की कदर करता है उसको प्रुच्सान देता है जिस प्रमबर अगा जोकसर ने वी उल्लिक कि वैसे अपने इस बड़े कुटुम्ब में हम जितना भला सबका कर सकते बिना अहंकार किये उपकार नहीं है तो अपना कुटुम् सब्सकार की परमपरा जो चली पहसी सफल हो गा यह उत्तर आत्र अधिकादिक सफल होता जाए ऐसा हम सब करें पूरु कुरुत्त लोगों कीस्ठीय चले जाये, एक शुभका मना मंगत देता हूं और मेरी चार शब्दा समाप्त करता हूं, बहुत बहुत क्लोगे।